और सब की उपर नज़र रखती। मैं हर कानूंगों, हर लेकपाल, हर एक तैसिलदार पर मेरी नज़र एक एक चीज जैसे एक माँ अपने घर को चलाती हैं, वैसे मैं सुल्टानपूर को चलाती। एक तरफ से बड़े काम होते हैं, आपने मेरिकल कॉलिज माँगा, वो बिल गया, आपने माँगा तीन सब स्टेशन लग रहे, आपने माँगा पॉली टेखनिक नवो देवित्याले साथ लग रहे, फायर स्टेशन लग रहे, देव सो करोड रुपे के प्रधानमंत्री योज सबसे बड़ा एक बड़ा हस्पताल बना है, सौ बिस्टे वाला बेर सिक्पूर में, अगरी दफ़ा आऊंगी तो उसका उठाटिल करूगी, सबसे ज्यादा ऑक्सिजन की व्यवस्था मैंने अब करवाई है, कि अगर कभी भी जरूरत पड़े, तो पिछली दफ़ा की तर उसका अब करते हैं, आगर नहीं चलते हैं, तो आप मुझे बताईए, यहां तक मामला है, कि लोग मुझे बस के अंदर से फोन करके कहते हैं, माता जी किसी में बसकी सफाई नहीं करी है वह के भात करके कुछ 추천 करी हूं कि कादीपुर में मैंने बसदा बना दिया है देड करोण में बन रहा है और अभी मैं कोशिश कर रहे हैं कि सुटानपुर की मैं बसदा नया बना दू ताकि वो जगह मुझे में जाए छेले वालों के तो काम जा है और क्या सम्देश देना चाहते हैं जमील के की तरह अगर लोग अपना दिमाग लगाना शुरू करें और नए नए चीज़न बनाना शुरू करते हैं तो हम लोग डरते हैं बस गन्ना के हूं चावल इन चीज़ों की बीच में हम बढ़ाते रहते हैं और और कुछ लेकिन अगर आप अम्रूद आप जैसे की जो अगर si song और अगर अंग देखरके और पूरे देश का ही व्यक्स केवल हाद tournament बनाता है तो हम क्यों नहीं मेहंदी क्यों लगा सकते हैं यह चीज़ेहें जिन्से हम लोग भालüpह अभी मैंने इनको बोला है कि अगर बना संदल मैंने घुभी आम मतलब आम जगाओं में उगता है और क्या बोलते हैं गर्मियों के मौसम में इतने बड़े-बड़े सेब होते हैं और वो भी दो साल के अंदर अगर वो ही लगा सकते हैं अब पिछली दफ़ा तो मैं लाई थी यह सेब अब मैं और ले आओंगे